जैन धर्म का पर्यूशन पर्व 15 अगस्त से शुरू हो गया है जो 20 अगस्त तक चलेगा और इसे बीच महामारी को देखते हुए इस पर्व को घर पर ही रहकर और उनलाइन मनाने की कोशिश की जा रही है इसी बीच सोशल मीडिया पर एक खुबसूरत महिला की तस्वीर वायरी हो रही है दारल तस्वीर के साथ दावा किया जा रहा है कि ये वडोदरा की महरानी रादिका राजे गायकवार है जिन्होंने सब को छोड़ कर जैन धर्म की दिक्षा ले ली है नहीं कहीं जगे ये दावा भी किया जा रहा है कि दो करोड का आकशक सेलरी पैकेच छोड़ कर इस खुबसूरत महिला ने साधवी बनने की सूजी है इन पोस्ट को जैन धर्म से जुड़े सोशल मीडिया पेच पर जादा शेर किया जा रहा है लेकिन जब इन तस्वीरों को और इनके साथ किये जा रहे धावों की सच्चाई तक जाया जाए तो ये सामनी आएगा कि ये फोटो तो वडोदरा की महरानी रादिका राजे गायकवार की है उनके कए सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म पर वाइरल हो रही तस्वीरे मिल रही है लेकिन ये जो दावा किया जा रहा है कि उन्होंने अपना सब को छोड़कर जैन धर्म की दिक्षा ले ली है ये बल्कुल गलत है शाही परिवास से तालूक रखने वाली रादिका राजे गायकवार ने साल 2002 में बडोदरा की महराजा समर्जीत सहन गायकवार के साथ शादी की थी शादी के पहले वो पत्रकार भी रह चुकी है और गुजरात की लक्ष्मी विलास पैलस में अपने परिवार के साथ रहती है कुछ खबरों की माने तो लक्ष्मी विलास पैलस लंदन के बंकिंगम पैलस से भी चार गुना बड़ा है उनकी जैन साथ वी बनने को लेकर सोचल मीडिया पर जो खबरे फैलाई जा रहे हैं वो पूरी तरीके से अफवा है